बिहार के पूर मुख्य मंत्री और राजत सुप्रीमो लालो प्रसाद यादव चारा घोटाला मामले में सजा काट रहे हैं इस बीश लालो प्रसाद यादव के वकील प्रभात कुमार ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि लालू प्रसाद यादव मामले में अगले सुनवाई 9 अक्टूबर को होगी और उस दिन उनकी जमानत हो जाएगी लालू की वकील ने दावा किया कि अगले सुनवाई में लालू प्रसाद यादव की जमानत हो जाएगी ऐसे में माना जा रहा है कि लालो प्रसाद यादव जेल से भार आ सकते हैं बता दें कि शुक्रुवार को लालो प्रसाद यादव की जमाना त्याचिका पर सुनवाई होनी थी लेकिन इसकर सुनवाई नहीं हो सकी और कोर्ट ने इसी 9 अक्टूबर तक के लिए टाल दिया